कॉंग्रेस के राष्ट्रिय मीडिया प्रभारी और कैथल के विधायक रंदीप सुर्जेवाला कलायत विधान सभा क्षेतर पहुंचे वहाँ पर कारेकरता दरभीर के दफ्तर का उधगाटन करते हुए जन सभा को संबोधित किया अपने संबोधन में सत्ता की तोड़ जोड़ के विशाय में सुर्जेवाला ने जनता को अनेक बाते कही पत्रकारों से बात करते हुर अन्दीप सुर्जेवाला ने कहा कि उत्तरी हरियाना प्रदेश की सरकार बनाने में एहम भूमी का निवाता है यहां कॉंग्रिस मजबूत हो तो प्रदेश में सरकार बन जाती है अगर कॉंग्रिस की सीटे कमजोर हो तो कॉंग्रिस हार जाती है तो उत्तरी हरियाना में कॉंग्रिस के शासंग में सशक्तिकरन दिखाना होगा स्वास्ते मंत्री अनिल विज़ पर चुटके लेते और अंडीव सुर्जेवाला ने कहा अनिल विज़ को गंभीरता से मत लिया करो कई चीजें अनेटेन्मेंट के लिए होती हैं उन्हें उसी तरीके से लीजिए और अपना समय इन बातों में वेस्ट ना करें कई चीजें होती हैं वो एंटेन्मेंट की होती है उन्हें उसी तरीके से देखिए आपना समय मत नश्ट कीजिए कारियाले का श्री गनेश जिला परिशत के पूरव वाइस शेर में और हमारे साथी धरमदीर पोड़ेखाजी ने कलायच शेहर के अंदर किया सयोग से इतना जोश और खरोश हमारे नौजवान साथियों बुजर्गों और हर वरक के व्यक्ति में था के ये कारिकरम एक बहुत बड़ी जनसभा में तब्दील हो गया इस प्रकार से कलायच के इलाके की कैथल और उत्री हर्याना की अंदेखी खटर सरकार के द्वारा की गई है उस मांग को व्यापक तोर से इस जनसभा के माध्यम से कॉंग्रेस पार्टी के साथियों ने समेत मेरे रखा हमारा ये मानना है कि उत्री हर्याना हर्याना के शाशन की कड़ी है जब इस सारे इलाके से कॉंग्रेस पार्टी भारी मतों से विजई होती है तो प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार बन जाती है और जब कॉंग्रेस यहां कमजोर हो जाती है तो कॉंग्रेस चुनाव हार जाती है जैसा 2014 के चुनाव में भी हुआ पूरे उत्री हर्याना में एक कैथल विधान सबा को छोड़ कर और कोई सीट हम नहीं जीत पाए इसलिए महत्पूर्ण बात यह है के उत्री हर्याना की जनता का शशक्तिकरन उनको शाशन में हिस्सेदारी उनको शाशन में पूरी भागेदारी और राजनितिक वैस समाजिक और आर्थिक टाकर यह दी जाए आज उसमें कलायक जो है एक महत्पूर्ण हिस्सा है वर्षों से यहाँ लोगदल या निर्दलिय विधायक बंते आए आज ये आहवान हमने किया के भारती राश्टिये कॉंग्रेस के विधायक को चुनिये ताकि कॉंग्रेस के सब साथी मिलकर कलायक और पूरे उत्री हर्याना और कैतल जिले की सेवा को सबल तरीके से कर सकते कैतल से कैतल से मनोज मलीक